आज है दिवाली और दिवाली के दिन सब अपने घर को बहुत अच्छे से सजाते हैं। तो मैं आपको अपना लिविंग रूम बता देती हूँ कि मैंने कैसे सजाया है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से सजाया बट बहुत ही अच्छा लग रहा था। और ये आप नाश्ता देख रहे हो, यहाँ पे गुजरात में ऐसा सिस्टम है कि दिवाली के बाद दूसरे दिन नया साल शुरू हो जाता है। तो सब एक दूसरे के घर आते हैं, नाश्ता करते हैं। गेट टुगेदर चलता रहता है कई दिनों तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से सब सजाया है, बट बहुत ही अच्छा लग रहा है। मुझे ना ज़्यादा तड़क भड़क पसंद नहीं है, मुझे सिंपल सोबर चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं। और यहाँ पे आप जो ये पोर्ट देख रहे हो, ये मैंने खुद डेकोरेट किया है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैं आपको है ना इसके कुछ बीटीएस बता दूँगी, जिसे बिहाइंड द सीन भी कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सब पे ना वाइट कलर का पेंट कर दिया है सब पे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वाइट कलर बहुत अच्छा लगता है। उस पर आप कुछ भी बनाते हो तो वो बहुत कलरफुल और अच्छा लगता है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें मेरे पास, जैसे कि स्टोन है, मिरर है और ग्लास कलर है, एक्रेलिक कलर है, तो इन सब का यूज़ करके मैंने ये बनाया है। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना कमेंट में। और कुछ डेकोरेशन मैंने इस तरह से आर्टिफिशियल फ्लावर से भी करा था। तो इसके अंदर मैं टी लाइट रख दूँगी, तो आप देख सकते हो कि कितना अच्छा लुक आ रहा है। तो ये ये जो कोना है ना, ये कॉर्नर, ये मुझे बहुत पसंद आया। अब मैं तैयार हो जाऊंगी क्योंकि नया साल है, मंदिर जाना है, घर पे जाना है, पूजा करनी है। और ये ना लाइट कलर की साड़ी है, मुझे आजकल लाइट कलर बहुत पसंद आ रहा है। और डार्क कलर की साड़ी मैंने बहुत पहन ली, अब लाइट कलर पे मेरा मन आ गया है। तो ये सुंदर सी साड़ी मैंने निकाली है। और बस यहाँ पर हम लोग पूजा कर रहे हैं। मैं खुद की क्लिप बनाना भूल गई, तो मैं खुद का तो कुछ नहीं बना पाई, बट आप देख लो यहाँ पर हम लोग पूजा कर रहे हैं। हम लोगों ने नाश्ता करा, खाना खाया, उसके बाद हम लोग आ गए थे घर पे। और मैंने ना सोचा था कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने दिवाली में क्या-क्या शॉपिंग की है। मैंने बहुत शॉपिंग की थी, लेकिन मैं कुछ भी शेयर नहीं कर पाई आप लोगों के पास। ये बेडशीट है, बच्चों के लिए कुछ चीज़ें ली थी, कपड़े वपड़े, बहुत घर का सामान, बहुत शॉपिंग की थी, बट मैं कुछ भी नहीं बता पाई आप लोगों को, उसके लिए सॉरी। और पेट सबका भरा हुआ था तो कुछ भी खाने का मन नहीं करा था, तो इसलिए बस बाहर का थोड़ा हम लोगों ने खाना खा लिया। एंड I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जो बेल बटन है वहाँ पे प्रेस करके ऑल ऑप्शन पे क्लिक कर देना, ताकि मेरे जब भी कोई वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, bye.